Jhumpa Lahiri Jhumpa Lahiri एक अमेरिकन author हैं जिनका ताल्लुक Indian immigrant family से है और इनको बेहतर जाना जाता है इनकी शॉर्ट स्टोरीज़, नॉवेल्स और एसेज इन इंग्लिश, और इसके अलावा इनका एक तारुफ इटालियन भी है। उनका जो पहला ही डेब्यू कलेक्शन थी शॉर्ट स्टोरीज़ की, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज़, उसने 1999 में पुलित्ज़र प्राइज़ फॉर फिक्शन और पेन हेमिंगवे अवार्ड जीता। और उनका जो पहला नॉवल था द नेम सेक 2003 में, उसको इसी नाम से फिल्म बनाई गई, उस पर अडॉप्ट किया गया। इनके जो पहले नावल द नेम सेक को न्यूयॉर्क टाइम्स ने नोटेबल बुक कहा, जबकि Los Angeles Times Book Prize finalist भी था और इसके एक मेजर हिस्से पे एक फिल्म भी बनाई गई है। अनअकस्टम्ड अर्थ ने इनका एक शॉर्ट स्टोरी थी, उसने Frank O'Connor International short story award जीता, जबकि उनका जो सेकंड नॉवल था द लो लैंड, ये फाइनलिस्ट था दोनों के लिए मैन बुकर प्राइज़ और National Book Award for fiction का। और जनवरी 22 2015 में लहरी को पचास हज़ार dollar DSC prize for literature मिला उनकी जो नावल है लो लैंड के लिए। इन अपने इन वर्क्स में लहरी ने बेसिकली एक्सप्लोर किया है Indian immigrant experience को अमेरिका में। इसके अलावा लहरी 2015 से प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर ऑफ क्रिएटिव राइटिंग के तौर पे भी काम कर रही हैं।